जय श्री कृष्णा। आज जानकारी लेकर आए हैं एक सत्य घटना के ऊपर जो कि मध्यप्रदेश के किसान की है। ये मध्यप्रदेश के एक जो किसान है, ये जमीन में गड़े हुए धन प्राप्ति की घटना है कि क्या इसके साथ हुआ था। जमीन में गड़े हुए धन की सबसे बड़ा नियम यह होता है कि ये अगर ये किसी के भाग्य में हो, किसी को मिलना हो तो ये अपने आप ही प्राप्त हो जाता है। इसके लिए आपको कुछ भी अलग से पूजा पाठ या हवन कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं होती। जिसके भाग्य में होता है उसे अपने आप ही मिल जाता है। अगर कोई आपको गलत जानकारी देता है कि भाई बदले में आप कुछ करो, जैसे कि बलि देना या किसी प्रकार का कोई विधि पूजा पाठ करोगे आप तो प्राप्त होगा, तो ये बहुत बड़ी गलत फहमी है, क्योंकि हम आपको ऐसी घटनाओं के विषय में जानकारी देंगे कि भाग्य की चीज अपने आप मिलती है, उसके लिए कुछ करने की आवश्यकता नहीं होती है। और अगर कोई व्यक्ति कर, कहता है कि ऐसा कुछ आपको करने की आवश्यकता है तो फिर वो गलत है, वो फिर आपको ऐसा कुछ भी प्राप्त धन नहीं होने वाला है। ये एक प्रकार की गलतफहमी होती है। तो ये जो किसान थे, इनकी घटना सुनिए कि ये जो किसान थे ये अपने खेत को जोत रहे थे। पहले के समय में हल चलते थे, बैलों से हल को जोत कर और फिर उससे खेतों को बखरा जाता था, बोया जाता था। तो वो जो किसान थे वो दोपहर का समय था, तकरीबन दो बजे का दोपहर का, और वो अपने खेत को जोत रहे थे। जोत रहे थे तो उनका जो हल था वो अड़स गया एक जगह। अब भाई खेत में हल अड़स जाए ये बहुत मुश्किल बात है, क्योंकि जिस व्यक्ति का खेत होता है उसको अपने खेत के एक एक कोने के पता होता है कि कौन सी जगह ऊंची है, कौन सी नीची है, कौन से पे टेकर है, कौन सी पे डाबर है, कौन सी जगह पथरीली है, सब पता होता है। तो कहीं अपना हल जोतते जोतते फंस जाए ये तो मुमकिन ही नहीं है। अब वो किसान ने सोचा कि भाई ऐसी क्या चीज आ गई जो मेरा हल फंस गया। अकेला था, खेत जोत रहा था, उसने आ, रोका अपना हल और वापस पीछे आकर देखा कि भाई किस चीज में मेरा हल अड़ गया है। जब उसने वहां पे खोदा, मिट्टी हटाई वहां पे, तो उसने देखा कि एक ऐसा गोल हत्ता, जैसे कढ़ाई का जो हैंडल होता है, ऐसा सोने का गोल उसको हत्ता दिखाई दिया कि भाई सोने का गोल हत्ता है यहाँ पे, उसे इस प्रकार से दिखाई दिया। उसने देखा तो वो खुशी से फूला नहीं समाया कि भाई यहाँ पे तो सोने की का कोई चीज है यहाँ पे जो मुझे मिली है। उसने और खोदा, उसने और खोदा, तो कढ़ाई उसको दिखाई दी कि एक सोने की कढ़ाई है जो कि उस जितना उसको हिस्सा दिख रहा है, अगर इसको देखा जाए तो ये कढ़ाई का सिर्फ एक हिस्सा दिख रहा है। कढ़ाई को अगर खोदा जाएगा तो ये बहुत बड़ी कढ़ाई निकलेगी। मतलब कि जैसे आप घरों में खाना बनाने की कढ़ाई होती है वो छोटी होती है, और शादियों में जो कढ़ाई होती है बड़ी कढ़ाई होती है, कढ़ा जिसको बोलते हैं वो बहुत बड़ी होती है। तो बस शादियों में जो कढ़ाई उपयोग की जाती है इतनी बड़ी वो कढ़ाई थी कि उसके अकेले के बस में नहीं था कि वो उसको जल्दी से निकाल सके। हाँ, अगर वो अकेला बहुत समय तक खोदता रहता, वो निकालना चाहता तो निकाल सकता था, लेकिन जल्दबाजी देखिए कि वो खुशी में इतना ज्यादा पागल हो गया कि उसने जब देखा कि भाई सोने की कढ़ाई है ये और इतनी बाहर आ गई, मतलब ये बहुत बड़ी है, उसका एक एक हिस्सा देख के आप समझ सकते हो कि कितनी बड़ी होगी। तो उसने अंदाजा लगा लिया कि भाई ये चार फीट का इसका लगभग लगभग गोलाई होगी, तो ये मैं किसी को बुला के ले आता हूँ। उसके दिमाग में ये बात आई। अब वो ये जानता नहीं था, समझता नहीं था कि भाई देखिए अगर आपको धन की प्राप्ति इस प्रकार के गड़े हुए धन की प्राप्ति अगर होनी हो तो वो अपने आप हो जाती है, जैसे उसको हुई थी।
इसको गुप्त रखा जाता है, किसी को बताया नहीं जाता। लेकिन उन्होंने क्या किया कि वो दौड़ लगा के गए अपने आसपास के खेतों में, जो भी व्यक्ति उनको मिल जाते, क्योंकि जरूरी नहीं कि हर खेत में व्यक्ति उपलब्ध हो, हमेशा उपलब्ध हो, ऐसा जरूरी नहीं है। जो आया होगा उस दिन खेत में वो मिल जाएगा। वो गए, दूसरे लोगों को बुला के लेकर आए। बुला के लेकर आए तो जब वो उस खड्डे के पास पहुंचे तो उन्होंने देखा कि एक चांदी का सांप, सांप जो होता है, चांदी का सांप उसके आंखों के सामने ऐसा निकल के और चला गया। अब निकल के चला गया, देखा तो अदृश्य हो गया वो, देखा उसने निकला और चला गया। अब चांदी का सांप चला गया तो सांप के पीछे तो कोई जाएगा नहीं, पूरा केंद्र तो वो खड्डा था कि खड्डे में कढ़ाई है, कढ़ाई पे ध्यान देना था। उन्होंने देखा कि खड्डे से चांदी का सांप निकल के गया। उन्होंने देखा कि वहां जाके सांप आप आगे दिख नहीं रहा है, क्योंकि खेत बगर बखरा हुआ था पीछे, वो दिखा नहीं। फिर उन्होंने सांप पे ध्यान नहीं दिया, वो खड्डे के पास गए तो देखा वहां पे कढ़ाई थी ही नहीं, कढ़ाई वहां पे थी ही नहीं। जो कढ़ाई उनको प्राप्त हुई थी भाग्य रूप में, वो वहां पे थी ही नहीं। गलती क्या हुई? गलती ये हुई कि उन्होंने वहां से दूसरे लोगों को जाकर बताया कि भाई ऐसी ऐसी चीज मुझे वहां पे दिखी है। देखिए, जो माया होती है, जो जड़ा गड़ा हुआ धन होता है, अगर ये भाग्य में है किसी के तो ये इसी प्रकार अपने आप बाहर आ जाता है, बिना कोई पूजा पाठ किए, बगैर किसी प्रकार की कोई बलि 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 चढ़ाए। अगर भाग्य की चीज होती है तो वो अपने आप मिल जाती है। और अधिकतर तो ये होता है कि अगर आपको कोई व्यक्ति बताता है कि आपके घर में कोई धन गड़ा हुआ है तो वो जानकारी गलत होती है। व्यक्ति बताता है आपको, कोई भी पूजा पाठ करने वाला, झाड़ फूक करने वाला, कि आपके घर में धन गड़ा है, तो ये चीज गलत होती है, जड़ से गलत होती है। क्योंकि हमेशा ध्यान रखना कि कई बार आपके घर की पूजा पाठ करने की वजह से जो सिद्धियां आपको प्राप्त होती हैं वो भी आपको ऐसे ही दिखाई देती है दूसरे लोगों को, जैसे घर में कुछ चीज, चमकदार चीज कुछ मौजूद है, कुछ गड़ा हुआ है, लेकिन वास्तव में वहां कुछ होता नहीं है। वो तो सिद्धि होती है आपके घर की पूजा पाठ करने की वजह से स्थान सिद्ध हो जाता है, आपके घर में देवी देवताओं की कृपा आ जाती है। तो कई बार वो सिद्धि स्वरूप में वो कृपा कि भाई आपके घर में अब धन सुख वैभव की वृद्धि हो, तो वो चीजें दिखाई देती है। कई बार दीवार में आपको सिद्धि आ जाती है तो दीवार में स्थान ले लेती है, तो अगर कोई व्यक्ति उसको देखना चाहेगा, कोई सिद्धि वाला व्यक्ति, कोई तांत्रिक देखना चाहेगा, तो उसको वो चमकीली वस्तु दिखाई के रूप में दिखाई देगी, वो तो उसको लगेगा कि कुछ गड़ा है, पर वास्तव में कुछ होता नहीं है वहां पे। ये कृपा होती है जो इस तरीके से दिखाई देती है। तो अगर कोई कहता है कि घर में कुछ गड़ा हुआ है आपके, तो कभी किसी का विश्वास मत करना, क्योंकि ये कृपा रूप में, सिद्धि रूप में चीजें भी घर में दिखाई देती है लोगों की। पहली बात। दूसरी बात, अगर आपको कोई भी ऐसा मिलने वाला धन होता है, जो गड़ा हुआ धन है जो मिलने वाला होता है, तो उसको खोदने की आवश्यकता नहीं पड़ती, वो खुद बाहर आ जाता है। और ऐसी घटनाएं जो होती है बहुत कम होती हैं, ज्यादातर ऐसी घटनाएं होती नहीं है लोगों के साथ, इस बात को समझो आप। तो गड़ा हुआ धन किसी को अगर मिलना होगा तो अपने आप आ जाता है बाहर, अपने आप मिल जाता है ना, आपको खोदने की आवश्यकता पड़ती है कि आप जैसे कि इस किसान के साथ हुआ कि अपने आप वो चीज बाहर आ गई, जबकि वो खेत में तो पहले से खेती कर रहा था, पर देखो भाग्य था उसका कि उसको वो चीज मिलना चाह रही थी, उसको मिल जाती, पर उसने गलती क्या की कि उसको बता दिया दूसरों को, अब वो चीज नहीं मिली। तो ये चीजें होती हैं, गुप्त होती हैं, जिसको मिलना हो भाग्य में हो वो मिल जाती है। अब इसके बाद बात करें कि अगर कोई व्यक्ति ये सोचता है कि भाई चलो, अगर आपको पता भी है कि ऐसी कोई चीज आपको मिल सकती है, किसी ने आपको बताया हो, आपके घर में बाप दादा ने बताया हो कि भाई घर में ये चीज है, हमने गड़ाई थी, या तुम्हारे दादा परदादा ने गड़ाई थी, घर में कहीं गड़ी हुई है, और अगर आप उसको नहीं निकालेंगे तो क्या होगा? अगर आप नहीं निकालेंगे तब भी उस घर में धन सुख वैभव की वृद्धि होगी। ऐसी चीजें अगर घर में रखी भी हुई हैं, गड़ी हुई भी हैं, चाहे वो पुराने तांबे पीतल की ही चीजें क्यों ना गड़ा दी हो, पहले गड़ाते थे लोग, घड़े गड़ाते थे, कलश गड़ाते थे तांबे पीतल के, वो अब तक तो सब खराब हो जाते हैं, पूरी तरीके से नष्ट हो जाते हैं। लेकिन अगर कोई कहता है कि भाई कुछ गड़ाया है, तब भी अगर आप नहीं भी निकालते हैं तो वो अपने आप वैसे भी सुख सौभाग्य की वृद्धि करता ही है, उस घर में बढ़ोतरी होती जाती है, धन बढ़ता जाता है अपने आप। तो वैसे भी अगर आपको कुछ किसी ने कुछ बताया हो, आपके दादा परदादा ने, तो उसको निकालने की आवश्यकता नहीं पड़ती है, वैसे भी आपकी वृद्धि होती है। तो ये थी घटना एक किसान की जिसके साथ ये घटना हुई थी और उन्होंने जल्दबाजी में दूसरों को बताने के प्रयास में उस चीज को गवा दिया। और ये जो घटनाएं होती हैं, ये जो सत्य घटनाएं होती हैं, ये हमें सिखाती हैं कि जीवन में आपको क्या करना चाहिए। जीवन में यही उद्देश्य बना के चलना चाहिए कि ऐसी चीजों को प्राप्त करने का की कोशिश ना करें जिससे आपकी वृद्धि हो, सुख सुख सौभाग्य धन संपदा की वृद्धि हो। ये अपने आप आ जाती हैं, अपने आप सामने आ जाती हैं। जब आपका योग बनता है, जब भाग्योदय होता है तो अपने आप सामने आ जाती हैं। तो आपको शांति से उन चीजों को स्वीकार करना चाहिए। अगर कहीं से आपको धन लाभ हुआ है व्यापार में, आपको व्यापार या नौकरी में ऐसा कुछ हुआ है कि अचानक से आपको धन लाभ हुआ है, तो उसका बखान ना करें, लोगों को बताने की आवश्यकता नहीं है, उसको पचाना सीखें कि धन लाभ हुआ है, ठीक है, कोई बात नहीं। उसको अगर आप हजम करना सीख गए ना उस बात को कि भाई अगर कहीं से फायदा हुआ तो हजम करना सीख जाओगे, तो आपके घर में अष्ट लक्ष्मियों का वास होगा, आपकी उन्नति होगी, बढ़ती जाएगी, घर में और ज्यादा वृद्धि होगी आपकी। तो इन घटनाओं को समझें और जीवन में और भी जो भी आपके साथ घटनाएं हुई होंगी, अगर आप भी अपने साथ हुई कोई घटना हमको बताना चाहते हैं कि कोई घटना आपके आसपास भी हुई है, आपके गांव में भी हुई है, तो आप हमें बता सकते हैं, जिससे कि लोगों का लालच कम हो और लोग भाग्य के अनुसार कर्म करने पर विश्वास करें कि कर्म करेंगे तो उन्नति करेंगे। अभी तक के लिए इतना ही। जय श्री कृष्णा।